वेल, आप में से मैक्सिमम बच्चे का एक क्वेश्चन था कि सर ये NEXT exam क्या है, इसका ए टू जेड इंफॉर्मेशन हमें कोई नहीं दे रहा है। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे सर ये NEXT क्या है, इसे neet 24 वाले बच्चों के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है और NMC ने क्या मेजर मेजर चेंजेस किया और फाइनल ड्राफ्ट कौन सा रेडी किया है Next Exam को लेकर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो को आप लोग 1.5x के स्पीड पर लगा लीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर से शेयर कीजिएगा जी। Without wasting any further time आइए हम लोग हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं जी। वेल, मेरे प्यारे बालकों, आज से कुछ दिनों पहले टाइम्स now पर एक आर्टिकल छपी जहां पे वो कह रहे थे कि जो MBBS 2024 की जो बैच होगी, कौन मतलब आपकी बैच होगी जो neet 24 का एग्जाम देके जब जाएंगे MBBS में, वो पहली बैच होगी जो कि NEXT का एग्जाम देगी फरवरी 2028 में। ठीक है, अब ये NEXT क्या है? देखिए मेरे प्यारे बालकों, अभी क्या होता था, अभी फॉर एग्जांपल आपने MBBS कंप्लीट किया और MBBS कंप्लीट करने के बाद अभी आप लोग नीट पीजी का एग्जाम देते थे। ठीक है, अब जो फॉरेन से आते थे वो एमसीआई का क्वालिफाइंग एग्जाम देके अपने लाइसेंस को पहले ट्रांसफर करवाते थे, बाद में वो लोग भी अपनी नीट पीजी की एग्जामिनेशन देते थे जी। ठीक है, तो ये करंट सिनेरियो चल रहा था जी। अब ये NEXT क्या है? NEXT का फुल फॉर्म है नेशनल एग्जिट टेस्ट। ठीक है, अब ये कॉमन होगा तुम्हारे, तुम फॉरेन से पढ़ के आओ या तुम इंडिया से पढ़ो, तुमको NEXT देना ही देना है। ये दो स्टेप में तुम्हारा एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। क्या होगा आइए बात करते हैं जी। सबसे पहली बात, अब करंट सिचुएशन के बारे में बात करेंगे कि अभी क्या चल रहा है। अभी एक्चुअली में क्या होता ना मेरे प्यारे बालकों कि आपने MBBS फर्स्ट ईयर किया, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर, आपने चारों साल जो है आपने यूनिवर्सिटी का एग्जाम दिया। ठीक है, आप अपने यूनिवर्सिटी का एग्जाम देते हो चारों साल, और फोर्थ ईयर पास होने के बाद आप लोग इंटर्नशिप में जाते हो। एक साल कंपलसरी आप लोग इंटर्नशिप में जाते हो और इंटर्नशिप के बाद जब आपको लाइसेंस और डिग्री मिल जाता है तो आप लोग नीट पीजी का एग्जाम देते हो और नीट पीजी में अच्छे रैंक आने के बाद आप लोग एमडी या एमएस कोई भी ब्रांच को आप लोग सिलेक्ट करके अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो। तो ये करंट सिनेरियो चल रहा था। अब मुन्ना नेक्स्ट आने के बाद क्या होगा? तो नेक्स्ट आने के बाद first year, second year, third year में कोई भी मेजर बदलाव नहीं होगी। क्या देखो, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर का जो एग्जाम है वो यूनिवर्सिटी कंडक्ट करवाएगी। जो कॉलेज आपका यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है वो यूनिवर्सिटी आपका ये तीनों साल का एग्जाम कंडक्ट कराएगी। मेन बदलाव हुआ फोर्थ ईयर के अंदर आके। जब आप फोर्थ ईयर MBBS में जाएंगे तो आपका NEXT 1 होगा, नेक्स्ट वन का पहला एग्जाम होगा जी। कब? फोर्थ ईयर में होगा जी, जो कि आपका थियरी आपका एग्जाम होगा। ये आपका थियरी एग्जाम आपका होगा जी। और ये एग्जाम कौन कंडक्ट करवाएगा? तो ये NMC कंडक्ट कराएगा ऑल ओवर इंडिया। मतलब फोर्थ ईयर का जो पेपर होगा वो सारे इंडिया में, सारे कॉलेज में, चाहे वो एम्स हो, चाहे वो जिपमर हो, चाहे वो एएफएमसी हो, चाहे वो तुम्हारा कोई जीएमसी क्यों ना हो, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज क्यों ना हो, एक ही एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा जी फोर्थ ईयर में जी। अब इसमें बदलाव क्या क्या हुई? तो पहली बात यह हो गई कि NMC तुम्हारा पूरा all over country exam conduct कराएगा। सेकंड पॉइंट क्या है ना कि अब फोर्थ ईयर में तुम्हारा फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का भी सिलेबस आएगा, जो कि पहले नहीं था। फोर्थ ईयर में सिर्फ फोर्थ ईयर का ही सिलेबस आया करता था।
आइए अब और एक मेजर बदलाव क्या है ना कि ये सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है। अभी NMC ये कह रही है ना कि आपको मात्र 50% लाना है, आपको इस एग्जाम को क्वालिफाई करना है। जब तक आप लोग NEXT 1 को क्वालिफाई नहीं करोगे तब तक आप लोग इंटर्नशिप नहीं कर सकते हो। मतलब अगर आपको इंटर्नशिप करना है तो आपको इस NEXT 1 को क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, आपको इस NEXT 1 को क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो, अब इससे कंपटीशन है ना कम होगा। कैसे कम होगा, देखो कॉमन सेंस लगाना। अब यहां पर फोर्थ ईयर में तुम्हारे पास first year, second year, third year का सिलेबस आएगा, इवन फोर्थ ईयर का भी सिलेबस आएगा, तो कुछ बच्चे तो यहीं पे छट जाएंगे, है ना। उसके बाद जब आपका NEXT 1 qualify हो जाएगा तो आप लोग इंटर्नशिप करोगे, और इंटर्नशिप के बाद आपका होगा क्या जी मुन्ना, नेक्स्ट 2 होगा जी, और नेक्स्ट 2 है ना वो रिप्लेस कर रहा है नीट पीजी को, ठीक है, जो कि प्रैक्टिकल बेस्ड आपका एग्जाम होगा जी, जिसके बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में सीट दी जाएगी। अभी कितना फायदे वाली बात है ना कि कहां पर जब तुम नीट पीजी दे रहे हो तो वहां पे बहुत कंपटीशन है, सीट्स के लिए मारामारी हो रही है, रैंक अच्छा लाना है। अब यहां पे तो सिंपल सी बात है ना, हमें क्वालिफाई करना है हमारे NEXT 1 को, ठीक है, इंटर्नशिप करना है, और फिर नेक्स्ट में अपना जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो देकर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में सीट मिल जाएगा जी। तो ये सिंपल फ्लो हो गया है जी। देखो वैसे भी जब तुम लोग नीट पीजी का एग्जाम देते हो तो उसमें first year, second year, third year, fourth year, सारे ईयर के अपने को सिलेबस पढ़ के जाने होते हैं। तो वही तो काम तुम्हारे फोर्थ ईयर में वो कर दे रहे हैं कि फोर्थ ईयर में तुम दे दो भाई first year, second year, third year, even fourth year, तुम्हारा काम आसान हो जाएगा इससे, ठीक है। एक ये बात हो गई जी। आइए जी, तो क्या ये 2020, 2019, 21, 22, 23, 24 कौन से बैच को देना है जी? तो पहला जो अभी जो न्यूज सामने आ रहा है कि जो पहला NEXT का एग्जाम होगा वो नीट 24 वाले बैच, जो MBBS 24 वाले बैच होंगे अगले साल वाले जाएंगे, वो पहला एग्जाम तुम्हारा फरवरी 2028 में कंडक्ट करवाया जाएगा जी, ठीक है। मतलब 23 तक वाले जी इनका इस साल भी एडमिशन हो गया उनको भी NEXT 1 नहीं देना है। ओके आइए, अब इससे इंपैक्ट क्या पड़ेगा, इंपैक्ट क्या है NEXT exam का? देखो सबसे पहली बात कि आसान हो गया जी मुन्ना एमडी और एमएस का सीट लेना। आप क्वालिफाई कीजिए, आप NEXT 2 को क्लियर कीजिए और आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की सीट मिल जाएगी। अच्छा, अब कंपटीशन कम हो गया ना, क्योंकि बहुत से बच्चे तो भाई NEXT 1 में ही छट जाएंगे। आइए, अब ये डिफिकल्ट हो जाएगा प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए। क्यों मुन्ना? पहले क्या था ना कि प्राइवेट कॉलेजेस में अपनी वो लोग की डीम्ड यूनिवर्सिटीज हुआ करती थी, खुद के पेपर बनाए, पैसे से भैया पेपर खरीद लिया, एग्जाम पास होते थे, है ना, फर्जी डॉक्टर बनते थे। अब वो नहीं होगा, because चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो डीम्ड हो, चाहे वो तुम्हारी सरकारी हो, सभी में NMC ही पेपर फोर्थ ईयर में करवाएगा। तो एक ये चीजें हो गई। अब यूनिफॉर्मिटी रहेगी, चाहे तुम फॉरेन से आओ या तुम इंडिया से रहो, तुमको ये एग्जाम देना है जी। और क्वालिटी मेडिकल डॉक्टर्स यहां पर अब बनेंगे जी, ठीक है। तो ये है तुम्हारा कंप्लीटली NEXT का पूरा। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को समझ में आ गया। अब अगर आप नीट 24 का एग्जाम दे रहे हो, हमने यूट्यूब पर ही पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी खत्म किया, प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हैं। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, 14 तारीख से फ्रॉम फोर्टीन ऑनवर्ड्स, 14 अगस्त से मंडे से रोज सुबह 10 बजे हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी की चैप्टर वाइज प्रैक्टिस हम लोगों ने यहाँ पे शुरू कर दिया है जी। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्री क्लास होगी, फ्री पोल बेस्ड सेशन है, एक रुपया नहीं देना आपको, पोल मिलेगा आपको एकदम डेली हंड्रेड एमसीक्यूज अपन करेंगे, सात दिन सातों चैप्टर्स तुम्हारा खत्म हो जाएगा जी। तो जरूर से आप लोग एनरोल कर लीजिएगा और टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, जितने ही मेजर पीडीएफ्स होंगे वो आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आप लोग के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। इसके बाद भी अगर कोई डाउट है do let us know in the comment section. मिलते हैं आपको अगले वीडियोज में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।